Very good morning everybody, मैं सभी का स्वागत करता हूं Physics Gyaan Mukesh Nayak चैनल पे। बच्चों आज हम लोग देखने वाले हैं मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड के इंपॉर्टेंस फार्मूलेज। लेकिन इस साल के लिए आपको पता है कि कुछ पोर्शंस को डिलीट किया गया है, तो भी कुछ फार्मूलेज को मैं इंट्रोड्यूस करूंगा आपको। अब बोलेंगे क्यों सर? क्योंकि उसका हम लोगों को काम है, उसके साथ कुछ रिलेशंस है, जो पोर्शंस है, ज्यादा नहीं लूंगा। लेकिन आपको पता है कि इस चैप्टर को मैंने जब लेक्चर ले रहा था तीन हिस्सों में बांट दिया था। कैसे? एक हाइड्रोस्टैटिक्स, मतलब जब फ्लूइड रेस्ट पे हो, बाद में सरफेस टेंशन जो कि ओल्ड सिलेबस में स्पेशल चैप्टर था। थर्ड पार्ट है हाइड्रोडायनामिक्स, मतलब फ्लूइड को मोशंस में ला रहा था, तब की बात है। तो चलो बच्चों, सबसे पहले हमारे पास एक फार्मूला है जो कि बचपन से जानते हैं आप लोग, नाइन टेन क्लास से। प्रेशर होता है फोर्स पर यूनिट एरिया, और इसी प्रेशर के कारण हम लोगों ने एक फार्मूला निकाला था, P is equal to H rho G। कैसे? देखो, force per unit area, force क्या है? मास इंटू जी, न्यूटन लॉ तो आता है ना। मास क्या होता है? वॉल्यूम इंटू डेंसिटी। वॉल्यूम का कैसे लिखेंगे? ए एच रो। नहीं समझे? अरे सिंपल सी बात है, वॉल्यूम मतलब क्या? एरिया इंटू हाइट, करेक्ट है ना, इंटू रो। लेंथ कुछ भी लिखो यार, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो मास की वैल्यू मेरे पास A H rho G as it is divide by A. A से ए को मरवा दो तो एच रो जी। बात समझे? ये सिंपल सी चीज है, मतलब ये लॉजिकली यार मुझे ये बताना है कि आप लोगों को फार्मूले को किस तरह से घुमा सकते हो। जो बच्चे घुमा सकते ना, वही बच्चे NEET JEE सीट में कंटिन्यूटी रखते, अदरवाइज बच्चे आप लोग इससे बाहर चले जाओगे। इसलिए इसको अच्छी तरह से आपको फोकस करना आना चाहिए। चलो नेक्स्ट देखेंगे, हमारे पास है सरफेस टेंशन, सर के ऊपर tension sir, force per unit length. लेकिन इसका मतलब सही में लेंथ है क्या? नहीं, डायग्राम के ऊपर डिपेंड होता है। अगर हमने इसकी डिस्क रखी लिक्विड में, है ना, ये डिस्क रखी, तो डिस्क की लेंथ कैसे गिनते हैं? Twice pi r. और एक ही सरफेस कांटेक्ट में देखो, ये तो आ, अंदर डिस्क भरी वाली है, तो ये फार्मूला सरफेस टेंशन का लिखते हैं ट्वाइस पाई आर, समझे। लेकिन यही लिक्विड के अंदर अगर हमने रिंग डालते, रिंग, रिंग समझते हो ना, देखो अंदर भी पानी है बाहर, दो कांटेक्ट आ रहे सरफेस, तो इसी को लिखते हैं एफ डिवाइड बाय टू, ये ट्वाइस पाई आर. टू क्यों लिखा है? दो बार यहां पे सरफेस आ रहा है, एक सरफेस अंदर का एक बाहर का, समझे ना। मतलब इस फार्मूले को टेंशन के फोर्स पर यूनिट लेंथ आपके हिसाब से नहीं चलता, डायग्राम के ऊपर डिपेंड है कैसे फार्मूला लगाना है, समझे। कोई टेंशन है? आगे बढ़ना भैया, फार्मूले को अच्छी तरह से समझ लो। अब देखो सरफेस एनर्जी होता है tension into surface tension into Area, change in area. अब इस एरिया को देखो, अगर ड्रॉप रहा तो ये, लेकिन इसके जगह पे अगर बबल रहा तो बबल में पता है ना, बबल के अंदर भी हवा होती है, बाहर भी हवा होती है, दो टाइम्स हवा होती है <laughs> मतलब दो सरफेस है, एरिया है, तो सरफेस एनर्जी का formula T into twice D A लिखते हैं। टू कहां से आया? क्योंकि दो एरिया बच्चों, सरफेस टेंशन जहां जहां आता है दो सरफेस के बीच में होता है, तब हम लोग लगाते हैं। तो आपको पता होना चाहिए बबल में दो बबल बबल हो गया डबल, इसलिए मैं बोलता बबल बबल हो गया डबल, याद रखने का। अगर आप लोगों को इससे बबल का सॉरी या कोई भी स्पेरिकल बबल रहा, कुछ भी रहा, तब हम लोग ये निकाल के एक्यूट एंगल ऑब्ट्यूस एंगल निकाल सकते हैं। मैंने अच्छी तरह से थ्योरेटिकल में पढ़ाया है। ये है बच्चों आपके लिए एक्सेस ऑफ प्रेशर। ये किसके लिए है? ये हमारा ड्रॉप रहा तो, ठीक है। Change in area, surface area पता है, मैंने आपको बता दिया था ऑलरेडी, इसको याद करना पड़ेगा। याद मतलब याद करने की जरूरत नहीं, अगर डेरिवेशन अच्छी तरह से देखो बच्चों, आप लोगों को है ना क्वेश्चन अच्छी तरह से करो, ठीक है ना, ये ऑटोमेटिकली बातें समझ में आने वाले हैं। ड्रॉप के जगह पे अगर बबल रहा तो बबल बबल हो गया डबल, देखो इसको डबल करो फार्मूला मिलेगा। लर्न करने की क्या जरूरत है यार, बबल बबल हो गया डबल, तो दो से मल्टीप्लाई करो फार्मूला मिल जाएगा। उसके बाद में अगर कैपिलरी ट्यूब रही, क्या कैपिलरी ट्यूब रही, अगर उसमें लिक्विड राइज या फॉल होता है, है ना, हम लोग लेते हैं, देखो राइज और फॉल होता है, मतलब यहां पे एक जार लिया मैंने, इसमें लिक्विड ले ली, तो इसमें एक लिए मैंने क्या कैपिलरी, तो उसमें देखा मैंने तो उसमें राइज हो रहा था ऐसे, देखो ये लिक्विड राइज हो रहा था, और दूसरी ले ली इसमें हो रहा था फॉल, देखो ये फॉल हो रहा है, समझे, फॉल हो रहा है। तो ये कितना राइज और कितना फॉल हो गया, इसके लिए हमने एक फार्मूला निकाला है, एच इज इक्वल टू, वो है हमारे पास two T cos theta divided by rho R G, समझे। अगर कॉस थीटा पॉजिटिव हो मतलब वो राइज कर रहा है, ऊपर जा रहा है, जूम ऊपर। अगर ये कॉस थीटा हम लोगों को निगेटिव मिलता है, भैया ये फॉल हो रहा है, साफ साफ समझ में आता है हम लोग को। राइज और फॉल कब होता है, क्या होता है, समझ में आना बहुत जरूरी है। इस फार्मूले से समझ में भी आता है हमको। बस इसी को टी का फार्मूला निकालना। अरे क्या यार, सिंपल सी बात है बोलना सर, कैसे? देखो अब मैं टी को यहीं रखूंगा, ये इधर जाने वाला H R rho G divided by two cos theta, समझे? देखो वही फार्मूला मिल रहा है आपको। अरे इस फार्मूले से ही फार्मूला बनाना, सिंपल सी बात है। यहां पे हम लोग देखने वाले हैं कौन सी टर्मिनल वेलोसिटी और क्रिटिकल वेलोसिटी, ऐसे दो टर्म्स है यहाँ पे। तो आप लोगों को ये समझ में आना चाहिए कि कौन सी टर्म कब इस्तेमाल करनी है और कब नहीं, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्रिटिकल वेलोसिटी या रेनॉल्ड नंबर बोलो आप लोग। देखो ये होता है कितना विस्कोसिटी कितनी ज्यादा है, विस्कोसिटी कितनी ज्यादा है मतलब बच्चा इसको गाढ़ापन कितना है लिक्विड में, गाढ़ापन जितना ज्यादा जितनी उतनी विस्कोसिटी ज्यादा है, है ना। डेंसिटी के ऊपर ये है आपका डायमीटर जो पाइप में से जाए, तो ये हो गया आपकी क्रिटिकल वेलोसिटी। बच्चों इसी से रेनॉल्ड नंबर निकाला, कुछ नहीं यार, रेनॉल्ड नंबर एक प्योर नंबर है, ठीक है ना, मतलब इसके बाद में देखो दो सरफेस लेयर के बीच में जो विस्कस फोर्स होता है वो होता है उसका एरिया और वेलोसिटी ग्रेडियंट के ऊपर डिपेंड। वेलोसिटी ग्रेडियंट क्या है मैंने बहुत अच्छी तरह से टर्म समझा दिया है। बस अब इसी से viscosity, coefficients of viscosity, it is of coefficients of viscosity बोलते हैं। और ये फार्मूला देखो आपको मिल रहा है ये डीवी बाई डी एक्स, लेकिन मुझे ईटा निकालना है तो क्या करोगे, एफ डिवाइड बाय ए है ना, डीवी बाई डी एक्स। बात समझ में आ रही है, ईटा की वैल्यू है, ये डिवाइड आने वाला है। अरे इसी से तो हमने इसका एसआई यूनिट निकाला, डायमेंशंस निकाले थे। ये कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी, बात समझ में आ रही है, ये फार्मूला है इसके लिए। मतलब आपको समझ में आना चाहिए कब कैसे फार्मूले को घुमाते। अब ये दो लेयरों के बीच में, मतलब एक लेयर दूसरे लेयर के ऊपर जो फ्रिक्शन ला रहा है उसके कारण जो फ्रिक्शियस फोर्स मिलता है, विस्कस फोर्स, सॉरी कौन सा विस्कस फोर्स जो मिलता है वो इतना है दो लेयर के बीच में। ये भी विस्कस फोर्स है सर, ऐसे कैसे? नहीं भैया, ये स्टुक लॉ है, सही है, ये भी विस्कस फोर्स है, लेकिन कोई गाढ़ा लिक्विड हो उसमें कोई बॉल डालो अंदर, तो लिक्विड के अंदर की बात है, या अंदर में डाला पूरा और वो मूव कर रहा है ऐसे, समझो पूरा गाढ़ा लिक्विड है यहां यहां यहां, और उसमें से ऐसे मूव कर रहा है जूम, बात समझ में आ रही है, या जूम ऐसे लिक्विड के अंदर या फ्लूइड के अंदर बोलो, लिक्विड के अंदर से बोलने से अच्छा है फ्लूइड, क्योंकि फ्लूइड ये गैस भी हो सकता है और लिक्विड भी हो सकता है। तो ये हम लोग स्फीयर के बारे में ही ये विस्कस फोर्स लगता है, ये स्टुक लॉ हमने पढ़ा था, याद है, ये स्टुक लॉ है। आप बोलेंगे सर ये भी विस्कस फोर्स है, ये भी विस्कस फोर्स है, कौन सा फार्मूला लगाना है? सिंपल सी बात है, अगर दो लेयरों के बीच में फ्रिक्शन होके अगर जो विस्कस फोर्स मिलता है तो ये, अगर कोई बॉल जैसे कि हमने पानी के अंदर डाल दिया तो ये, क्योंकि अंदर की बात है ये। ओके, समझ में आ रहा है? मेरे ख्याल से ये पूरे के पूरे फार्मूले बहुत ही अच्छे और खतरनाक है। टर्मिनल वेलोसिटी जो मिलती है हम लोगों को, ये देखो ये कौन सी है, क्रिटिकल वेलोसिटी भैया, ठीक है ना। क्रिटिकल पता है ना आप लोगों को, जैसे कि स्ट्रीमलाइन फ्लो में से टर्बुलेंट होता है, जिस मोड़ पे होता है, जिस पॉइंट पे होता है, उस वेलोसिटी को हम क्रिटिकल बोलते हैं। और टर्मिनल वेलोसिटी अलग है, बताऊंगा मैं। Two by nine R square G rho minus sigma divide by eta. ये ईटा है, कौन है? ईटा। ये किसकी डेंसिटी है? जो बॉल अंदर डाल रहे हैं ना आप लोग, जैसे कि यहां पे एक जार है, जार के अंदर समझो ये लिक्विड है और लिक्विड के अंदर आपको पता है बॉल डाला है, तो इस बॉल की डेंसिटी रो है, सराउंडिंग की जो डेंसिटी वो सिग्मा है सराउंडिंग की, ये rho density of the sphere बोलेंगे, ये स्पीयर है तो ठीक है ना। ये इसका गाढ़ापन, इस लिक्विड का गाढ़ापन कितना है ये है, ईटा बोलते हैं। R is the radius of the sphere है। अब देखो इसके ऊपर एक वेट लग रहा है भैया एम जी, इसके ऊपर एक अपथ्रस्ट नाम का फोर्स होता है, यू लिखते हैं उसको, और इसकी स्पीड चेंज होने के कारण एक फोर्स लग रहा है, उसको विस्कस फोर्स कहते हैं या फिर, समझे। अब क्या होता है भैया कि ऊपर और ये दोनों फोर्स इक्वल होके कैंसिल होते हैं और इस बॉल की जो स्पीड होती है कांस्टेंट होती है, तभी उस वेलोसिटी को टर्मिनल वेलोसिटी कहते हैं। I will repeat बच्चों, क्या होता है, पहले ये जो फोर्स है F G is greater than होता है एफ यू से, फ्रिक-, अ, मतलब ये जो अपथ्रस्ट फोर्स है। बाद में क्या होता है, ये स्पीड बदलने से हमारा ये फोर्स बढ़ता है, हमने ऑलरेडी पढ़ा था, तो इसको ऐड करो यार। तो अब क्या है, इसकी स्पीड बढ़ते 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 ये फोर्स बढ़ता है, ये तो कांस्टेंट है, ये भी एम जी कांस्टेंट है। कौन कांस्टेंट नहीं है, एफ जी लिखता हूं, एम जी मतलब, ठीक है ना, ये कांस्टेंट है। ये स्पीड बढ़ने से, क्योंकि कोई भी पानी की बूंद जैसे जैसे नीचे आती है ना भैया, जैसे जैसे नीचे आती है वैसे वैसे इसकी स्पीड बढ़ती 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 है। अगर वो स्पीड बढ़े ना और उतनी स्पीड हो गई, अगर कोई पानी की बूंद हमारे सिर पे आके अगर टकराती तो हमारा सिर भी फूट सकता था भैया। लेकिन इस टर्मिनल वेलोसिटी के कारण हम लोग बच रहे, समझे। तो ये फोर्स ये फोर्स होता है इक्वल, कौन सा, F G is equal to upthrust force और विस्कस फोर्स होता है इक्वल। तो इसकी जो कांस्टेंट जो स्पीड है वो स्पीड इसको मिल जाती है पानी की बूंद को, तो इसी को टर्मिनल वेलोसिटी कहते हैं। ये आपको इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी पता होना चाहिए, ठीक है, A one V one is equal to A two V two पता होना चाहिए। ये बच्चों आपको करने की जरूरत नहीं, मैंने जानबूझकर दिया है दो फार्मूले और ऊपर के दो फार्मूले जरूरत नहीं है, नहीं किया तो चल सकता है, लेकिन मैं सजेशन देना चाहता हूं ये दोनों रहने दो, ठीक है। ये बर्नौली, अ, जो आपका थ्योरम है उसके लिए P plus one by two rho V square plus P rho G H, ये रो है, पी नहीं, रो जी एच। भैया ये प्रेशर पर यूनिट वॉल्यूम है, ये kinetic energy per unit volume है, पोटेंशियल एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम, ये एनर्जी है बच्चों, इसीलिए बोलते हैं एनर्जी को कंजर्व करना। बर्नौलीज जो आपका जो दी वाला जो फार्मूला है बर्नौलीज का, ये बर्नौलीज इक्वेशन जो है वो एनर्जी से रिलेटेड है मेरे ख्याल से भैया, इसलिए कांस्टेंट लिखा है मैंने, ये पूरी एनर्जी ठीक है, तो ये थे आपके इंपॉर्टेंस फार्मूले। उसके साथ में आप लोग स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं। मैंने आप लोगों को बारीकी से समझाने की कोशिश कर रहा था, ठीक है, मैं जानबूझकर थोड़ा बाजू हट रहा था। चलो, तो ये फार्मूले करके आप अपने न्यूमेरिकल सॉल्व करने की कोशिश करो, एमसीक्यूज करो। मैं भी आपको साथ साथ मैं काम करने के लिए तैयार हूं, लेकिन आप तैयार हो क्या? मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। Thank you and best luck for your study.